हर खबर पर होगी आपकी पकड़। डाउनलोड कीजिए ABPLIVE ऐप।
घाटी में आतंकवाद पर चोट की अब बात करेंगे। Jammu Kashmir में dhara 370 हटने के एक साल बाद आतंक पर कितनी बुरी चोट पड़ी है, ये जानने के लिए ABP News संवाददाता नीरज राजपूत Kashmir के तंगधार पहुंचे। नीरज राजपूत ने उन लोगों से बात की जो आतंक का रास्ता छोड़ चुके हैं। शोपियां के जहांगीर और पुलवामा के रहने वाले बाबा कभी आतंकियों के साथ थे, आज वतन परस्ती और अमन का संदेश फैला रहे हैं। इन दोनों को आज घाटी के युवाओं को गौर से सुनना चाहिए कि आतंक का रास्ता कैसे एक अंधेरी गली की तरह है। इनकी जुबानी घाटी में आए बदलाव की कहानी आप भी जानिए।
हमारी मुलाकात जो दो ऐसे शख्स के साथ हुई जो पहले यहाँ पर जो मिलिटेंसी है या टेररिज्म है उसका कहें कि उसका हिस्सा थे, लेकिन बाद में उन्होंने जो हथियार थे वो अपने छोड़ दिए और फिर मुख्य धारा में जुड़ गए। हमारे साथ शोपियां के रहने वाले जहांगीर हैं और पुलवामा के रहने वाले बाबा हैं।
I was victimised at that period. मुझे सहना पड़ा क्योंकि आपने तो फौज ने तो कारण मेरे लिए नहीं किया, लेकिन मुझे भी बाहर परेड में बैठना पड़ा, मुझे भी स्कूल छोड़ना पड़ा, मुझे भी हड़ताल की वजह से घर में ठहरना पड़ा। तो ये जब हालात चलते रहे तो हम एक दरिया में आ गए, बहता हुआ दरिया था।
अमन की बोली छोड़ गोली का दामन थामने वाले जहांगीर देर से ही सही लेकिन जागे हैं और अब घाटी में उन युवाओं को वापस लाने की कोशिश कर रहे हैं जो अलगाव की आवाज के झांसे में हैं।
जब हम इसमें गए तो 19 साल हमारी उम्र थी। फिर आहिस्ता आहिस्ता बात पता चली कि जहान है तो जहां है। हमने अवॉइड किए, बहुत बार ऑपरेशन अवॉइड किए, निकल जाए आगे पीछे इधर उधर चलता रहा इसी तरह दो साल। तो आखिर जान तो, लेकिन हम नहीं चाहते कि हमारी जान इस वजह से जाए जहां पे हमें फिर आगे और कोशिश करने का मौका ना मिले। Thank God अल्लाह ने मुझे मौका दे दिया, ज़िंदगी में अपनी फैमिली है, आगे और कुछ करने का एक मौका दे दिया और शुक्र अल्लाह के हम उसी एक अपॉर्चुनिटी के तहत आज आगे जा रहे हैं।
अब जरा पुलवामा के रहने वाले बाबा नाम के इस शख्स को सुनिए जो बता रहे हैं कि कैसे और कब उसने बंदूक थामी।
आप सबसे पहले बताइए कि आप कब ज्वाइन किया आपने और आप भी हिज़बुल मुजाहिदीन के ही हिस्सा थे?
जी, हिज़बुल मुजाहिदीन का हिस्सा था। 2004 में मैंने ज्वाइन किया और 2005 के 2 फरवरी को मैंने सरेंडर किया है 2005। उसके बाद मैं चला गया जेल। उसके बाद मैं आया सीधा 2007 में, 2007 में घर में। उसके बाद अच्छी तरीके से अपने परिवार हैं, बच्चे हैं, बीवी हैं, माँ हैं, भाई हैं, अपना काम काज शुरू किया। उसके बाद किसी ने तंग नहीं किया। अच्छी तरीके से हमने घर में अच्छी तरीके अच्छी ज़िंदगी गुजारा हूँ।
कभी जन्नत के नाम पर, कभी धर्म के नाम पर युवाओं को सालों से घाटी में बरगलाया जाता है, लेकिन जिसने मौत को करीब से देखा उससे सुनिए जिंदगी कितनी अनमोल है।
जान बच गई लाखों पाई, एक बार अल्लाह ने मौका दिया और जान बच गई।
अच्छा, तो आपको भी लगता है कि जान सबसे ज्यादा प्यारी सब जान
सबसे बड़ी प्यारी जान है। जान एक बार मिलते हैं, बार बार नहीं मिलते हैं। जिंदगी अल्लाह ने एक बार दिया, दोबारा नहीं मिलते हैं। जो मर गया वो दोबारा वापस आतेगा, जो जिंदा है जब तक सांस चलता रहेगा वो तब तक जिंदा ही है।
ABP News संवाददाता नीरज राजपूत ने हथियार छोड़ मुख्य धारा में लौटे इन लोगों से सीधा सवाल पूछा। वही सवाल घाटी की फिजाओं में गूंज रहा है कि क्या हथियार किसी समस्या का समाधान है?
तो क्या आपका क्या संदेश उन सभी नौजवानों के लिए रहेगा कि क्या वाकई में हथियार से कोई भी रास्ता जो है नहीं मिल सकता या कोई सॉल्यूशन, कोई हल नहीं निकल पाएगा किसी समस्या का?
हथियार से मेरे ख्याल से कोई मसला हल नहीं होगा, बातचीत से मसला होगा, जो भी होगा बातचीत से मसला होगा, बंदूक से मसला कोई हल नहीं होगा।
वो कोई सौदा नहीं। अगर आप कोई रखते हो अपनी कोई दिन में कोई इच्छा है आपकी, तो आपके पास हजारों मंच है, किसी और मंच पे जाके अपनी बात रखिए। अब आप दिल में बात लिए हो लेकिन आपने जान गंवा दी, फिर आपकी बात कौन सुनेगा? वो तो आपकी जान के साथ चली जाएगी, नीचे चली, मिट्टी में चली जाएगी। लेकिन हम इसलिए मैं कहता हूँ जो यहाँ पे आज लड़के इसमें जा रहे हैं उनसे हम कहते हैं अपने पोटेंशियल के हिसाब से जो आपके पास पोटेंशियल है, चाहे आप किसी भी एथलीट हो, चाहे पढ़ते हो, चाहे जो भी आपके पास पोटेंशियल है, उस पोटेंशियल को यूज करके अपनी बात, अपनी जान बचा के ही रखिए। आप, आप अपने इस, जो वैली है हमारे, इसके लिए एक, इसको एक जन्नत बनाने में मजीद अपना पॉजिटिव रोल कर सकते हो, लेकिन आप अपने वो तमाम अवसर ज़ाया कर रहे हैं, ये ठीक नहीं है। अपने अवसर ज़ाया मत कीजिए।
अगर आपके दिल में कोई बात है, कोई गुस्सा है, तो उसका जो, जो, उसका जो हल जो है वो निकलेगा, वो हथियार उठा के नहीं निकलेगा, उसका हल बातचीत के साथ निकलेगा या फिर मंच में मेन स्ट्रीम में आके निकलेगा। जैसे कि इन्होंने नजीब पेश, पेश की है खुद जहांगीर और बाबा ने, और, और संदेश भी दे रहे हैं कि जो नौजवान हथियार उठा रहे हैं ना उठाएं, क्योंकि जान है तो जहान है, उसी से आप किसी भी समस्या है उसका हल निकाल सकते हैं। कैमरामैन अरविंद कुमार के साथ नीरज राजपूत, ABP News, दक्षिण कश्मीर।
और देखिए, dhara 370 के खत्म होने के बाद सेना ने भी अपनी रणनीति बदली है और अब आतंक के रास्ते पर निकल चुके नौजवानों को सेना पहले सरेंडर का मौका देती है। इसीलिए एक साल बाद दावा किया जा रहा है कि घाटी में आतंक घटा है। ABP News संवाददाता नीरज राजपूत ने सेना के दो बड़े अधिकारियों से बात की।
वल्नरेबल यूथ है, उनकी वारदाओं से हम बात करते हैं, उनका पेरेंट्स है, उनके एल्डर्स है, ताकि वो गलत दिशा में ना जाए। अगर जाने की कुछ अंदाज लगता है तो उसी वक्त हम उसको इंटरवेन करके उनको काउंसलिंग करते हैं। और जबकि वो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन ज्वाइन करता है और ऑपरेशन भी शुरू होता है, उस वक्त भी हम कोशिश करते हैं, जब कांटेक्ट होता है उनके पेरेंट्स को हम बुलाते हैं और उसके अंदर भी हमको एक आधा बार सफलता प्राप्त हुआ है। बट हमारा सबसे ज़्यादा सफलता हुआ है वो ज्वाइन करने से पहले। और हम चाहते हैं कि ये आवाम को मैं एक पैगाम भी देना चाहता हूँ कि ये गलत रास्ता है और ये रास्ता कहीं लेके नहीं जाएगा और जो अमन के रास्ता में बहुत ताकत है।
dhara 370 का हटना Jammu Kashmir की हिस्ट्री में एक बड़ा अहम मोड़ था और अगर हम बात करें उसके साथ सिचुएशन कैसे बदली है, तो एज ऑफ नाउ एक साल के बाद सिचुएशन नॉर्थ कश्मीर में पूरी तरह से स्टेबल है, सिक्योरिटी फोर्स के पूरे कंट्रोल में है और ये हुआ है बिकॉज ऑफ द सिनर्जी जो सभी फोर्सेस के अंदर है, बेशक वो आर्मी हो, Jammu Kashmir पुलिस हो, सीएपीएफ हो, इंट एजेंसीज हो या सिविल एडमिनिस्ट्रेशन हो। इसका कुछ आंकड़ों के आधार पर मैं बात करूंगा कि इससे पहले अगर एक साल में हमारे यहाँ पे एक सौ छिहत्तर इंसिडेंट हुए जिनमें स्टोन पेल्टिंग के इंसिडेंट थे, जिसमें लोग इन्वॉल्व थे, अब सिर्फ नौ हुए हैं। सो एक सौ छिहत्तर और नौ में बड़ा अंतर है। ये दर्शाता है कि एजिटेशनल डायनामिक्स हो ये बदल चुका है क्योंकि लोगों का माइंडसेट बदला है। अगर मैं लोकल यूथ के रिक्रूटमेंट की बात करूं तो जहां पिछले साल अठारह लोगों ने गन उठाई थी लोकल लड़कों ने, इस बार सिर्फ आठ का कंफर्म्ड है, जिन्हों में से सिर्फ दो एक्टिव हैं, बाकी छह इधर मार गिराए गए हैं या वो अरेस्ट हो चुके हैं।